कि अब बढ़ते हैं अभी कहला प्रश्णी यह लेते हैं है पांडरे केश कि कांडरे केश क्यों होते हैं किसी लब खारा पांडरे केश होने का कारण जाने चेए वह देट पर में आपको एक नाम बोला था जिसका याद होगा आपको तो मेलेमिन यह एक केमिकल है जो हमारे रख्ट में होता है ठीट है जब यह रख्ट में जास्की होता है तो बाल एक दंप काले होते है एक दंप काले है जब यह रख्ट में मेलेमिन कमी होता है तो बाल सफेद होना शुग होता है पांडरेश होता है अब यह मेलेमिन ज्याद बहुत लंगे समय तक कुछ बीमारी आ गए है जैसे को भाई को या बड़ी को पांडरे टेश बहुत जल्वी हुए तो उनके बच्चों को भी होगा मेरा वज़ता ही किसका है मेरा बड़ी को 30 वर्ष की उम्डर में पांडरे टेश गोगा है मुझे भी अभी पांडरे टेश हो गए मुझे कोई बिमारी नहीं है रोग लेकिन यह जो बिमारी है इसको कहते है दी एले प्रॉब्लम है हमरे शरीड में एक ऐसी डेश जिसको डी एले करते है और यह आईपड़ेंस नहीं आता है तो जिनके आईकॉल को यह प्रास है पांडरे टेश होने का उनके बच्चों को होगा उसके लिए दुनिया में कोई आउशद काम बनी करें जो है और उसके लिए नहीं बाती सब के लिए आउशद है अगर आपको जास्ती समय जीवारी हुई है और पांडरे टेश हो है इसकी आउशद है आपके तनियम्न कम होगे आ किसी कारण से उसकी आउशद है तो आप एक बात को शोड़ कर कि आईपड़ेंस को अगर यह तर बात महीं है और आपको यह आगया तो इसकी सबस्के अच्छी आउशद है बलेने बढ़ाने की सबस्के अच्छी भारत में जो आउशद है उसका नाम है आउशद है आउशद है अब बताता है तो आप पहले क्या करेंगे पांडरे टेश नहीं चाहिए तो भरपूर ऐच्छी आउशद है तो आएच्छी आउशद है तो केष पांडरे नहीं होंगे नहीं होंगे और जो होड़ गये हैं वो अपने आप जड़े लेंगे और उनकी जगे काज़वाल आजयाए एपांडरए केष का कमाधान हुआ गया है? पांडरे केष नहीं केश है तो दूसरा और उप्या इस को यह प्रतर आप है दूसरा उप्या है ने फसकते के भाजी खाते oluyor तो मेरे नहीं बंठी रहेता तालब है ने पर छोल्ग है चुपता गुल्ग है इड़ता को रेशा के इड़ता के जड़ता के जड़ता के जड़ता है